आज का जो व्लॉग है ना, ये सुबह मैंने अपने रूम से शुरू किया था बहुत दिनों बाद। तो आज मैंने रूम से इसलिए शुरू किया था क्योंकि मैं टाइम से हो गई थी फ्री और जो है ना, मैंने सोचा कि चलें आज अपना रूम ठीक करते हैं, साफ़ करते हैं। बहुत दिन हो गए थे मैंने तो अपने रूम की डस्टिंग भी नहीं की क्योंकि मेरे बाजू में बड़ा पेन रहता है और काम करके ना मेरी बड़ी सारा दिन आवाज़ारी सी हो जाती है। तो मेरा दिल ही नहीं कर रहा था अपना रूम ठीक करने का, साफ़ करने का। और ये देखें मेरे रूम में कैसे डस्ट हुई हुई है और चीज़ें इतनी आगे पीछे हुई हुई थी तो मुझे बड़ी चिढ़ हो रही थी। तो मैं सोचा कि चलें भाई रूम आज साफ़ करते हैं। मीरब रेडी हो गई थी, उसके बाद मैं फ़्री थी तो बस मैंने रूम साफ़ करना शुरू कर दिया। बेडशीट जो है वो मैंने ठीक करके बिछाई, उसके बाद जो है सारी चीज़ें वगैरह ठीक की, डस्टिंग की। बहुत सारी चीज़ें थी जो ना आगे पीछे हुई हुई थी, उन्हें भी ठीक करके रखा। और इस सारे टाइम में ना तकरीबन मुझे एक घंटा लग गया था ईज़िली। लेकिन एटलीस्ट ये है कि कमरा साफ़ हो गया था और बड़ी रिलैक्सेशन हो रही थी मुझे। नहीं तो इतने दिनों से ना मेरा रूम में बैठने का दिल ही नहीं करता था और ना साफ़ करने का दिल करता था। अच्छा फ्री होने के बाद ना मैंने सोचा कि चले अब सबसे पहला काम जो करते हैं ना वो ऑयल लगाते हैं। तो ऑयल जो है ये ज़ी ऑर्गेनिक्स का ना अनियन हेयर ऑयल मैं यूज़ करती हूँ। इसके रिज़ल्ट्स बहुत कमाल के हैं। मैं इसके जो एलोपीशिया वाले रिज़ल्ट्स हैं ना वो बहुत जल्दी ज़ी ऑर्गेनिक्स के Instagram और Tiktok पे शेयर करूँगी। अच्छा ऑयल लगाने के बाद मैं आ गई थी किचन में नाश्ता बनाने के लिए। तो किचन में आके जो है ना मैं सबसे पहला काम एग्जॉस्ट फ़ैन चलाती हूँ, विंडोज़ और डोर वगैरह ओपन कर देती हूँ ताकि सफोकेशन नहीं हो। उसके बाद जो है बस मैं ना चीज़ें वगैरह ठीक कर रही थी, जो चीज़ें बिखरी हुई थी, क्योंकि ना किचन में जब काम करना होता है ना तो बिखरी हुई चीज़ों में ना इंसान को समझ नहीं आती, इसलिए मैं आके सबसे पहले सारा किचन वगैरह ना ठीक से सेट करती हूँ। कोई बर्तन वगैरह धोने वाले हों वो धो लेती हूँ और चीज़ें जो जगह से बेजगह हुई हों ना उन्हें भी सेट कर देती हूँ। उसके बाद जो है वो मैंने नाश्ता बनाना शुरू कर दिया था। तो नाश्ते में जो है वो मैं बना रही थी सैंडविचेस। अजान जो है वो अभी आया नहीं था, वो अपने जो है ना दादा दादी के साथ ही था आज भी। तो बस यहाँ पे नाश्ता जो था वो बनना था मेरे और मेरी सिस्टर इन लॉ के लिए और हेल्पर के लिए। तो यहाँ पे हम हेल्पर के लिए मैंने रोटी बना के रख दी थी और हमारे लिए मैं बना रही थी सैंडविचेस। अच्छा यहाँ पे सैलेड जो है ना, सैलेड के ऊपर मैंने थोड़ी सी नमक और लाल मिर्च डाल के इसको सौटे कर लिया था। साथ में मैंने जो है ना वो फ्राइड एग्स बना लिए थे।
और उसके ऊपर जो है ना मैंने टमाटर डाल दिए थे और टमाटर के ऊपर जो है ना वो मैंने हल्का सा चाट मसाला डाल दिया था और ब्रेड के एक स्लाइस पे मैंने केचप और एक पे मेयोनीज़ लगा दी थी। ठीक है तो बस यही मैंने जो है ना वो सैंडविच बनाया था। इसमें काफ़ी सारा सैलेड और टमाटर की वजह से ना बड़ा अच्छा टेस्ट आ जाता है। और मेरे तो ये मोस्ट फेवरेट सैंडविचेज़ हैं। अभी मेरे पास ना खीरा नहीं था। अगर खीरा होना तो उससे इससे भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो बस इसको मैंने हल्की सी आंच पे जो है ना वो क्रिस्पी कर लिया था। उसके बाद मैं बड़ी खुश थी रूम शूम साफ़ करके। लेकिन मेरी खुशी तबाह हो गई जब मुझे पता चला कि हेल्पर ने नहीं आना। और ये देखें, मेरे हाथ पे ऑलरेडी स्वेलिंग हुई हुई थी इस जगह पे। इतनी शदीद पेन है दो तीन दिन से कि मुझे ना, ये देखें, मेरा अंगूठा तक ठीक से ना मुझसे मूव नहीं किया जाता। तो मैं कोई भी काम करती हूँ ना तो मुझे बे इंतहा दर्द होता है। लेकिन घर इतना गंदा हुआ हुआ था कि सफ़ाई किए बगैर भी नहीं रहा जाता था। तो फिर मैंने बस आहिस्ता आहिस्ता से सफ़ाई की और मेरा इतना बुरा हाल हो गया, मेरे हाथ में, बाजू में इतनी शदीद पेन शुरू हो गई। तो दिल तो मेरा कर रहा था कि मैं हेल्पर का सर फाड़ दूँ, मुझे इतना गुस्सा आया हुआ तो मैं सबके साथ लड़ी जा रही थी। गुस्सा मुझे हेल्पर पे था और मैं सबको कहती मुझे ना बुलाओ, मैं हेल्पर का गुस्सा तुम लोगों पे निकाल दूँगी। तो खैर बस यहाँ पे सारी सफ़ाई वगैरह हो गई थी। तो ये मेरे पेरेंट्स इन लॉ का रूम था, ये भी साफ़ हो गया था, किचन भी साफ़ हो गया था। जो जो चीज़ साफ़ हुई जा रही थी ना, मैं उसको लाइट्स वगैरह ऑफ़ करके तो दरवाज़े बंद करती जा रही थी क्योंकि आजकल ना मच्छर बहुत ज़्यादा आ गए हैं। उसके बाद बस यहाँ पे मैं आ गई थी अपने रूम में। मेरी मदर इन लॉ जो हैं वो सोई हुई थी यहाँ पे बच्चों के पास। तो बस यहाँ पे भी फिर मैंने सोचा कि चले लाइट ऑफ़ करके छोटी लाइट चला देती हूँ। और बस फिर मैं मामा लोगों की तरफ़ चली गई थी थोड़ी देर। उतने और तकरीबन दस मिनट मुश्किल से मैं बैठी होंगी तो ना गैस आ गई थी। तो फिर मैं आ गई वापस किचन में। तो किचन में आके बस मैंने खाने शाने की तैयारी वगैरह शुरू कर दी थी। खाने में आज ना हमने बनानी थी मूंग और मसूर की दाल, जो कि बहुत सिंपल सी है। तो बस मूंग और मसूर की दाल बना रहे थे और बनाते बनाते ही मेरा प्लान बन गया कि ना साथ में आज चावल बॉयल कर लेते हैं। तो वो भी इसलिए प्लान बन गया क्योंकि एक तो मेरा दिल कर रहा था और दूसरा मेरे हाथ में बहुत पेन था, मुझमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं रोटियाँ पकाऊँ। तो बस फिर मैंने अपने लिए तो चावल बॉयल करने थे तो जब मेरी मदर इन लॉ ने कहा सबके लिए कर लो तो मैं, मेरी तो खुशी की इंतहा नहीं थी कि चलो शुक्र है रोटियाँ नहीं पकानी पड़ेंगी, हत्ता कि मुझे रोटियाँ बनाने से कोई मसला नहीं होता। मुझे रोटियाँ बनाना अच्छा लगता है, लेकिन बस फिर भी आज ना तबीयत की वजह से मेरा दिल नहीं कर रहा था। अच्छा सुबह से ऑयल लगाया हुआ था तो इस टाइम पे ना मेरी बड़ी बस हुई पड़ी थी ऑयल के साथ भी और सफाइयाँ करके थकावट से। तो बस इस टाइम पे मैं कह रही थी कि मैं फ़्री हूँ और बस नहाने वाली बनूँ। तो दाल मेरी रेडी हो गई थी, चावलों को जो है वो मैंने स्टेन करके तो दम लगा दिया था। फिर जो बर्तन गंदे हुए थे बस मैंने फटाफट से ये वॉश किए और वॉश करके ना किचन एक दफ़ा क्लीन कर दिया।
अच्छा खाना रखने से पहले ना मुझे होता है कि जो बड़े बड़े बर्तन हैं, दूध का काम है, ये सारे काम हो जाएँ ताकि बस बाद में आके मैं जो खाने के बर्तन हैं ना वो वॉश करूँ, चाय बनाऊँ और मैं फ्री हो जाऊँ। क्योंकि मीरब जो है ना वो इस टाइम तक बहुत चिड़चिड़ी हो जाती है, सुबह से मैंने उसे छोड़ा होता है, बीच में किसी किसी टाइम ही उसे मैं पकड़ती हूँ जब फ़ीड कराना होता है तो वो चिड़चिड़ी हो जाती है कि मेरी माँ सारा दिन मुझसे दूर रहती है। तो बस इस टाइम मुझे होता है कि फ़टाफट से काम ख़त्म करके ना तो मैं उसे पकड़ूँ। तो बस यहाँ पे मैं आ गई थी अपने कपड़े वगैरह प्रेस किए, कपड़े वगैरह प्रेस करके फिर मैं नहाई और हॉट शावर से ना तो मुझे इश्क है मतलब सिर्फ मुझे नहीं है, हमारी फैमिली में ही है कि हम लोग ना गर्म पानी से बड़े शौक़ से नहाते हैं। मुझे एक मंथ हो गया मैं गर्म पानी से नहा रही हूँ। तो आज तो इतनी थकावट हुई हुई थी कि मैं तपते हुए गर्म पानी से नहा के आई और मुझे इतना सुकून मिला। उसके बाद बस आकर फिर मैंने खाना दोबारा से गर्म किया है। यहाँ पे दाल गर्म की है, चावल मैंने गर्म नहीं किए क्योंकि वो ऑलरेडी गर्म थे। तो मेरे फादर इन लॉ जो है वो खाना खा चुके थे। तो बस यहाँ पे मैंने, मेरी सिस्टर इन लॉ और मेरी मदर इन लॉ ने खाना था। तो बस हम लोगों ने खाना शाना खाया है। और खाना शाना खाने के साथ ना जो है वो मीरब को मैं पकड़ लेती हूँ क्योंकि मुझे होता है कि एटलीस्ट जब मैं खाना खा रही हूँ तो मीरब मेरे पास हो। तो बस यहाँ पे खाना वगैरह खा के मैंने मीरब को पकड़ाया उसकी दादू को और मैं आ गई थी किचन में। अच्छा कल वाली ना तबीयत थकावट की वजह से इतनी ख़राब हो गई थी कि मुझे रात तक लग रहा था कि मुझे ना फ़ीवर होने लग गया है। और अभी भी ना मुझे कल से तबीयत मेरी सेट नहीं हुई, मुझे अभी भी लग रहा है कि जैसे ना मुझे फ़ीवर हो रहा है, मेरी तबीयत अजीब सी हो रही है। इवन मुझसे वॉइस ओवर नहीं किया जा रहा, बोला नहीं जा रहा। तो बस अगर आप लोगों को वॉइस ओवर में कहीं पे इशू लगे तो आप लोगों ने इग्नोर करना है। तो अच्छा यहाँ पे ना मैं आ गई थी किचन में, सारी जो चीज़ें थी बची हुई उन्हें मैंने छोटे जो है बॉल्स में निकाला। निकाल के फ्रिज में रख दिया था, चूल्हा वगैरह साफ़ किया, शेल्फ्स वगैरह साफ़ की, बर्तन वॉश किए, साथ साथ मैंने चाय बना ली थी। तो चाय बनाने के बाद बस मैंने सबको चाय दी और ना इस टाइम तक मेरी बाजू में इतनी शदीद दर्द होने लग गई थी, इतनी शदीद कि मेरी बर्दाश्त से बाहर हो रही थी। मेरा दिल एक दफ़ा मैंने सोचा कि ना मैं ये चाय वाला सॉसपैन छोड़ जाती हूँ, लेकिन फिर मैंने वॉश कर ही दिया। अच्छा यहाँ पे ना ये है मलट्ठी, ये बहुत ही यूज़फुल होती है अगर आपके घर में किसी को बहुत ज़्यादा बलगम का, खांसी का इशू है ना, तो इस ये मलट्ठी की स्टिक्स मिलती हैं। आपने क्या करना है, इन स्टिक्स को लेकर ना इमाम दस्ता जो होता है ना उसके साथ अच्छी तरह से कूट लेनी है। कूट के ना आपने इसको पानी के अंदर डाल के रख देना है थोड़ी देर के लिए। उसके बाद पानी को बॉईल करके पी लेना है। तो ये खांसी बलगम के लिए बहुत बेनिफिशियल है। उसके बाद बस सबको मैंने चाय वगैरह दी और चाय देकर ना बस मैं ये पट्टी लेके मम्मा के पास गई थी कि मेरे ना पट्टी कर दें हाथ पे। और उसके बाद बस हम लोगों ने बैठ के सबने चाय पी और उसके बाद ये रात को कॉफ़ी पी। तो बस यही आज का मेरा छोटा सा व्लॉग है, उम्मीद है अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।